शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। आशा है कि आप लोग स्वस्थ होंगे। तो चलिए आज के इस वीडियो में हम लोग समझते हैं कि आप लोगों के बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे कि एकादशी जो पड़ती है, एकादशी का तारीख बता दीजिए, जिससे कि हमें कोई भी उपाय यानी कोई भी जो उस दिन पर्व होता है उस पर्व यानी एकादशी के पर्व को हम किस तरह से कर सकते हैं। कभी कभी होता है कि हम लोग भूल जाते हैं। तो इस वीडियो में 2024 यानी कि साल के पूरे दिन यानी हर महीने में जो जो एकादशी जिस जिस तारीख को आने वाली है, ठीक है ना, वो पूरा का पूरा हम आपको इस वीडियो में डिटेल देने वाले हैं कि कौन से तारीख को कौन सा एकादशी पड़ने वाला है। तो उससे पहले हम लोग आप लोगों को बता देते हैं, क्योंकि बहुत सारे ऐसे भक्त हैं जिनको कि एकादशी के बारे में नहीं पता होता है, ठीक है। तो हिंदू पंचांग यानी हिंदू कैलेंडर के अनुसार क्या होता है कि पूर्णिमा और अमावस्या के बाद प्रत्येक ग्यारहवें दिन के बाद को एकादशी कहा जाता है, ठीक है। एक माह को जैसे कि कृष्ण पक्ष होता है और दूसरे माह में शुक्ल पक्ष होता है, दो भाग में विभाजित किया जाता है और प्रत्येक पक्ष में एक एकादशी होती है। पूर्णिमा के ग्यारहवें दिन को कृष्ण पक्ष की एकादशी और अमावस्या के बाद ग्यारहवें दिन को शुक्ल पक्ष की शुक्ल पक्ष की एकादशी के रूप में माना जाता है, ठीक है। इसलिए पूरे कैलेंडर में अगर आप लोग देखेंगे तो पूरे साल यानी कि 24 से 26 एकादशियाँ होती हैं और हर एक एकादशी का महत्व अलग-अलग है और इस दिन हम लोग भगवान विष्णु की पूजा अर्चना करते हैं, ठीक है। तो चलिए अब हम आप लोग को बता दें कि हर साल यानी कि इस साल 2024 में एकादशी कौन-कौन से तारीख को पड़ने वाली है। तो सबसे पहले हम लोग साल में यानी जनवरी के महीने से शुरू करेंगे और जनवरी में 7 जनवरी 2024 को सफला एकादशी था। उसके बाद 21 जनवरी 2024 को पौष यानी कि पुत्रदा एकादशी था। उसके बाद 6 फरवरी 2024 को एकादशी है। 20 फरवरी 2024 को जया एकादशी, 7 मार्च 2024 को विजया एकादशी है। 20 मार्च 2024 को आमलकी एकादशी है। देखिए कोई भी नाम में अगर थोड़ी ऊपर नीचे हो जाए तो मैं कोशिश करूंगा कि कोई वीडियो में भी लिख दूंगा, ठीक है। तो उसके लिए प्लीज़ मैं आप लोगों से मैं माफ़ी मांगता हूँ अगर हो सकता है कि उच्चारण करते समय कोई भी छोटी सी चूक हो जाए तो, ठीक है। मार्च के बाद हम लोग चलते हैं अगले एकादशी यानी सातवां एकादशी यानी कि अप्रैल के महीने में जो 5 अप्रैल 2024 को पाप मोचनी एकादशी है। उसके बाद 19 अप्रैल को जो है कामदा एकादशी है। उसके बाद मई के महीने में 4 मई 2024 को वरुथिनी एकादशी है। 19 मई 2024 को मोहिनी एकादशी है। जून के महीने में भी दो एकादशी है, 2 जून 2024 को अपरा एकादशी और 18 जून 2024 को निर्जला एकादशी है। यह निर्जला एकादशी बहुत सारे पब्लिक यानी बहुत सारे महिलाएं पुरुष जरूर करते हैं इस एकादशी को। जुलाई के महीने में भी दो एकादशी है, 2 जुलाई 2024 को पहला यानी कि योगिनी एकादशी है। उसके बाद 17 जुलाई 2024 को देवशयनी एकादशी है। उसके बाद एक और एकादशी यहाँ जैसे कि देख सकते हैं कि इक्कीस सॉरी सोलह अगस्त यानी कि अगस्त के महीने में दो एकादशी हैं, जो कि एक 16 अगस्त को एकादशी है श्रावण पुत्रदा एकादशी और 29 अगस्त को है अजा एकादशी।
सितंबर के महीने में भी दो एकादशी है, चौदह सितंबर को है एक एकादशी और अट्ठाईस सितंबर को इंदिरा एकादशी है। उसके बाद अक्टूबर के मास में जो है तेरह अक्टूबर 2024 को पापंकुशा एकादशी है और 28 अक्टूबर 2024 को रमा एकादशी है। 12 नवंबर यानी कि नवंबर के महीने में जो पहला एकादशी पड़ने वाले वो 12 नवंबर को देव उतना एकादशी है और 26 नवंबर 2024 को उत्पन्ना एकादशी है। दिसंबर यानी कि लास्ट साल के आखिरी महीने यानी कि दिसंबर के महीने में 11 दिसंबर को सब जो पहला एकादशी है वो है मोक्षदा एकादशी और आखिरी एकादशी यानी कि 26 दिसंबर 2024 को है, जिस एकादशी का नाम है सफला एकादशी। आशा करता हूँ कि आप लोगों को सारे एकादशी की तिथि समझ में आ गई होगी। अगर कोई भी दिक्कत लगता है तो प्लीज़ कमेंट किया कीजिएगा, हम आपके हर कमेंट का जवाब देते हैं, ठीक है। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में और भी इस तरह के जानकारी के साथ। तब तक के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।